साथियों, जस्टिस डिलिवरी का एक और बड़ा पहलू है, जिसकी चर्चा बहुत कम हो पाती है, वो है भाषा और कानून की सरल्ता। अब हम भारत सरकार में भी सोच रहे हैं कि कानून दो प्रकार से प्रस्तूत किये जाएं, एक जिस भाषा पे आप लोग के आदी हैं, वो वाला ट्राप्ट होगा, और दूसरा देश का सामान ने मान भी समझ सके ऐसी भाषा, कि उसको कानून भी अपना लगना चाहिए, हम कोशिश कर रहे हैं, मुझे भी सिस्टिम भी उसी धाचे में पली बढ़ी हैं, तो उसको बाहर निकालते निकालते, तिकिन हो सकता है कि अभी मुझे कापी काम है, मेरे पास समय भी बहुत है, तो मैं करता रहूंगा, कानून की भाषा में लिखे जा रहे हैं, अदालती कारेवाई की भाषा में हो रही है, ये बात न्याय सुनिजित करनारे में बहुत बड़ी भूमी का निभाती हैं, पहले किसी भी लोग के ड्राफ्टिंग बहुत कॉंप्लेक्स होती थी, सरकार के तौर पर अब हम भारत में नए कानून जैसा मैंने आप कहा, दो प्रकार से, और जितना ज्यादा हम सरल बना सके और हो सके उतना भारतिय भाषाओं में उपलब्द करा शुके, उद्धिशा में हम बहुत सिंसेली प्रयास कर रहे हैं, डेटा प्रोटेक्शन लोग, आपने देखा होगा उसमें यह सिंप्लिविक्रिफिकेशन का हमने एक पहली शुरुवात की है, और मैं पक्का मानता हूँ कि सामान्य व्यक्ति को उस परिभाषा से सुविदा रहेगी, भारत की न्याय विवस्ता में मैं समझता हूँ यह बहुत बड़ा परिबर्तन हुआ है, और मैं चंदर चूट जी का था, पब्लिक ली में एक बार अभिन्दन किया था क्योंकि उन्हों ने कहा कि अब कॉर्ट जज्जमेंट का अपरेटिव पार्ट जो लिटिगंट है उसकी भाषा में हम उपलब्द कराएंगे, दिखिए इतने से काम में 55 साल लग दे, और ऐसे के लिए इसके लिए भी मुझे आना पुड़ा, मैं भारत के सुपनकौर्ट को इसके लिए बधाय भी बधाय दूँगा, कि उसने अपने फैंसलों को कई स्थानिय भाषाओं में भी अनुवाद करने की विवस्था की हैं, इससे भी भारत के सामान व्यक्ति को बहुत मदद मिलेगी,